जैसे बताया जब धान डालते खेती में तो क्या करते हैं हल चलाते हैं इसी तर ग्यान का बीज बुद्धी में डालने से पहले आदा गंटा योग करना जरूरी है तब मुरली समझ में आईगी ने तो कईयों को मुरली समझ में नहीं आती मुरली में बाबा ने क्या इशारा दिया है मुरली को समझने के लिए योग जरूरी है बिना योग करके जो मुरली सुनता है शाम तक उसका मनन चिंतन भी नहीं चलेगा पहले जमाने में मटकों में मक्कन निकाला जाता था मटके में माताई क्या करती थी और वो कितना बज़े निकालती थी दुपेर को नहीं निकालती थी सबेरे सबेरे ठंडे मोसम में निकालती थी ठंडे मोसम में मक्कन अच्छा निकालता है मठके में क्यों निकालते हैं मठका ठंडा होता है इसी तरह दिमाग भी हमारा क्या है एक मठका है और ये मठका जितना ठंडा रहेगा उतना मक्कन निकलेगा लेकिन आज कल सभी के मठके गरम हो गए है और इसलिए मक्कन के बज़े जहर निकलता है हरे के प्रति जेर बरावा ये ICA सभी के प्रति निगेटिव इसलिए पोजिटिव बनो सकरात्मक बनो इसलिए आज से आदा गंटा क्लास के पहले क्या करेंगे योग करेंगे ये द्रड़ संकल्प लो